हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो ये मेरे पास में नेक्सस का सोलर पीसीयू है, two point five K V A copper plus model है। तो आज हम इसके सेटिंग की बात करने वाले हैं और सेटिंग ऑलमोस्ट सभी में सेम ही होती है, वो मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ यहाँ पे। तो इसमें कोई ओके का बटन है नहीं है, ओके का काम हमारा ये वाला बटन ही करता है। जो भी आप सेट करेंगे इसी को बैक करते हुए आएंगे तो अपने आप ये जो भी सेटिंग आप सेट करेंगे तो ये खुद को रिस्टार्ट करके उसे सेट कर लेता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी सेटिंग में चलते हैं। ये वाला बटन आपको प्रेस करना पड़ेगा। ये व्यू लॉग्स ये जो है ये आपका कितना जनरेशन हुआ है वो सारी चीज़ें दिखाने के लिए है। इसका वैसे कोई काम नहीं है, बट फिर भी आप अगर चाहें तो अपना जनरेशन वगैरह ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं कि जब से आपका पीसीयू लगा है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, कोई वीडियो थोड़ा लंबा भी हो सकता है क्योंकि ये मैं डिटेल में शायद आपको अच्छे से ना भी समझा पाऊँ, और जिसको भी समझ में नहीं आता है तो वो प्लीज़ कमेंट कर सकता है। डिटेल रिव्यू करने के लिए मैं आपको प्रैक्टिकली भी ये दिखा सकता हूँ करके कि हाँ ये कर सकता है या नहीं कर सकता, ठीक है। तो हम इसमें सेटिंग में चलते हैं। पहले मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ। तो इसमें सेटिंग में आप जाएंगे पीसीयू सोलर प्योरिटी, तो ये आप जाएंगे तो यहाँ पे ये जो मोड दिए हुए हैं, यहाँ पे देखो ये वाले मोड ये आते हैं। ये हाइब्रिड हाइब्रिड मोड दिया हुआ है पहले, इसमें पहले ये सोलर पे चलेगा, उसके बाद ग्रिड को कनेक्ट करेगा, उसके बाद बैटरी पे वर्क करेगा, ठीक है। और उस पीसीयू मोड पे अगर आपको यूज़ करना है तो पहले ये सोलर को कनेक्ट करेगा, उसके बाद बैटरी को कनेक्ट करेगा, उसके बाद ग्रिड को कनेक्ट करेगा। मतलब लो बैटरी होने के बाद ये जितने, अभी मैं आपको आगे सेटिंग में दिखाऊंगा कि कितनी लो बैटरी पे ये रिकनेक्ट करेगा ग्रिड को, वो भी आप इसमें सेट कर सकते हैं। तो पीसीयू मोड भी यूज़ कर सकते हैं आप, हाइब्रिड भी कर सकते हैं और स्मार्ट मोड। स्मार्ट मोड में ये फ़ायदा है कि आपको कुछ नहीं करना है, मतलब इसमें सेटिंग करने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मैं इसे हमेशा स्मार्ट मोड पे ही यूज़ करता हूँ ज़्यादातर, क्योंकि लाइट नॉर्मली आती भी है और जाती भी है, और सोलर तो आपको पता ही है कि दिन में ही वर्क करेगा। तो रात में जैसे ही हमारे सोलर से करंट करंट बंद हो जाएगा तो ये लाइट को रिकनेक्ट कर लेगा। यदि लाइट रात में जाती है तो ये अपना बैटरी पर शिफ्ट हो जाएगा, मतलब हाइब्रिड मोड पे आ जाएगा। ये दोनों को जैसा कि आप देख सकते हैं कि डे में ये पीसीयू मोड रहेगा एंड नाइट में ये हाइब्रिड पे चला जाएगा, ठीक है। तो इसे सेट करने के लिए देखो कोई भी आपको सेट करना, जैसे कि ये वाला आप देख रहे हैं ना ऊपर नीचे हो रहा है, अगर आप इसे बैक करते हुए जाएंगे, बैक बैक बैक, ये वाला बटन ही आप दबाते हुए जाएंगे तो ये अपने आप को रीस्टार्ट करके उसे सेट कर लेगा। वो मैं आपको एक सेटिंग करके इसमें दिखाऊंगा लास्ट में, ठीक है। उसके बाद हम इसमें बैक चले जाते हैं। उसके बाद आता है चार्जिंग, ये रहा नीचे।
इसे ओके करेंगे हम यहाँ पे, ये रहा। चार्जिंग हमेशा इनेबल रखनी है। <coughs> अगर आप अपने ग्रिड को यूज़ ही नहीं करना चाहते तो वो आप डिसेबल भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद में इसमें यहाँ पे दो सेटिंग है केवल। उसके बाद में inverter and U P S mode, इसमें मोड दिए हुए हैं। देखो ये इन्वर्टर मोड है यहाँ पे, ये यू पी एस मोड है। तो मैं हमेशा इसको यू पी एस मोड पे यूज़ करता हूँ, जो कि जैसे ही हमारी लाइट जाती है वो कटना लग पाए, ठीक है। आपको पता होगा कि यू पी एस मोड क्या होता है कि वो बीच में लाइट को कट नहीं करता है, वो कंटिन्यूस लाइट चलती रहती है आपकी, वो आप सेट कर सकते हैं। इसमें आ गया बैटरी सेटिंग, यहाँ पे ये सारी सेटिंग्स दी हुई हैं। ये बैटरी ऑप्शन में ये देखो टाइप ऑफ बैटरी, यहाँ पे ट्यूबलर है मेरे पास, देखो ये ट्यूबलर बैटरीज हैं। उसके बाद आपके पास में यदि आ, कुछ होती हैं लिक्विड वाली, सॉरी कुछ होती हैं जो आपका आ, जेल वाली आती हैं, तो वो उनके लिए है वर्टिकल के लिए, तो वो आप देख लेना। आपके पास ट्यूबलर, ज़्यादातर लोग ट्यूबलर ही यूज़ करते हैं, तो ट्यूबलर आप सेट रहने देना, ये ऑलरेडी सेट होकर ही आएगा ट्यूबलर पे ही। उसके बाद आएगा यहाँ पे चार्जिंग वोल्टेज। तो ये सोलर की चार्जिंग वोल्टेज है, मतलब मैंने जो सेट करके रखा है वो चौदह पॉइंट पाँच है। वैसे एक्चुअल जो हमारी बैटरी फुल चार्ज होती है वो चौदह पॉइंट चार पर होती है, मतलब ये एक बैटरी का करंट इसमें शो कर रहा है। वैसे ये डबल बैटरी का इन्वर्टर है, बट इसमें एक बैटरी के वोल्टेज शो कर रहा है, जो एक बैटरी के फुल वोल्टेज होते हैं चौदह पॉइंट चार होते हैं, ठीक है। इसे आप सेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये अप डाउन आप इसमें कर सकते हैं। देखो ये नीचे करेंगे तो ये नीचे चला जाएगा, ऊपर करेंगे ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये आप इसमें सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद सीधा ये वाला बटन आपको प्रेस करते हुए जाना है, बैक जाना है, मतलब आपको ये ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। उसके बाद मेंस, मेन से आपको कितने वोल्ट तक चार्ज करनी है, तो ये मैंने फोर्टीन यहाँ पे कर रखी है। आप इसको अप डाउन भी कर सकते हैं ऐसे ही सेटिंग में जाके अपना नॉर्मली ऐसे जाएंगे, ये देखो होने लगा, ठीक है। तो ये मैंने फोर्टीन पे कर रखी है, मतलब मेंस आपकी जो फुल चार्ज होगी वो अट्ठाईस वोल्ट पे फुल चार्ज हो जाएगी मेन से। उसके बाद इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, नीचे चलते हैं। फिर यहाँ पे आएगा चार्जिंग करंट। ये देखो सोलर, इसमें पचास एम्पेयर का कार्ड लगा हुआ है, एम पी पी टी कार्ड जो आप बोलते हैं, हंड्रेड वी ओ सी ये सपोर्ट करता है। और उसके बाद यहाँ पे ये मैन से है, मेंस हमारा कितने मतलब एम्पेयर से हमें चार्ज करनी है बैटरी को। तो ज़्यादा सोलर पैनल रहेंगे तो आप इसे फुल पर ही रखना, जितने हैं उतने ही ज़्यादा बेटर होगा और उतनी जल्दी बैटरी को ही चार्ज भी करेगा। आप भी इसको नीचे अप डाउन भी कर सकते हैं, इसे भी सेट कर सकते हैं। सीधा यहाँ पे ये वाला बटन प्रेस करना है, ये रहा देखो, नीचे करेंगे फोर्टीन, ये रहा सोलर के अकॉर्डिंग। तो अगर आपको धीरे धीरे चार्ज करनी है तो वो भी आप सेट कर सकते हैं, फास्ट चार्ज करनी है वैसे ऑटोमेटिक वर्क भी करता है, इसे आप फुल पर ही रहने दें तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। उसके बाद ये ओके।
ये मेंस में आपको जाना है, मेंस में देख लेना है कितने वोल्ट से आप मेंस से चार्ज करना चाहते हैं, तो ये उतने एम्पेयर से बैटरी को चार्ज करेगा। तो ये मैंने पंद्रह से कर रखा है, मतलब पंद्रह एम्पेयर से बैटरी को चार्ज करेगा जब भी हमारी मैन इसमें रिकनेक्ट होगी, ठीक है। यदि आपका सोलर से करंट नहीं आता है तो उस कंडीशन में। उसके बाद हम आएंगे यहाँ पे, बैक जाएंगे, उसके बाद आएगा हमारा एडवांस सेटिंग। ये इसका मेन पॉइंट है। एडवांस सेटिंग में ये इस मोड से आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, ये जैसा है ऐसा ही रहने देना। देखो यहाँ पे ये सेट है और यहाँ पे है बैटरी लो कट, मतलब लो कट जब आपकी बैटरी डाउन में जाएगी, मतलब जब आपकी लोड चल रहा है और आ, मतलब डाउन हो रही है बैटरी, बैटरी पर लोड चल रहा है, तो ये इतने वोल्ट पर कट करे बैटरी को। मतलब मैंने जो सेट करके रखा है वो टेन पॉइंट फाइव है, इससे नीचे ये जाएगा भी नहीं, क्योंकि ये एक मैक्सिमम होता है बैटरी के लिए। अगर आप इससे ज़्यादा डिस्चार्ज करेंगे तो इनकी ग्रेविटी गिर जाएगी, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, फिर आपको अलग से चार्जर ला के दिक्कत होती है ग्रेविटी को उठाने में, मेंटेन करने में। तो इसे आप ज़्यादा भी कर सकते हैं कि मेरा इन्वर्टर इतना चार्ज रहे तब कट मारे, और इसे आप कम से कम पे रखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा कि आपका पूरा बैटरी का जो है आप चार्ज कर रहे हैं उसका पूरा बेनिफिट आपको मिल सके। वो ये भी आप सेट कर सकते हैं कितने पे आपको ये डिस्कनेक्ट करनी है, ठीक है। मतलब इन्वर्टर बोल देगा कि लो बैटरी हो चुकी है, इतने वोल्ट से नीचे आपकी बैटरी आती है तो उस कंडीशन में। उसके बाद हमारा आएगा मेंस रिकनेक्ट, इसका इसमें सारा खेल है। आप देखो ये मैंने यहाँ पे ओके किया, ये रहा स्मार्ट मोड पे यूज़ कर रहा हूँ मैं इसको। तो मैंने जो मेंस को रिकनेक्ट करने के लिए रखा हुआ है, मैं पर्सनली ये मैंने रखा हुआ है, तो मैंने ट्वेल्व पॉइंट फाइव रखा हुआ है। आप इसे भी सेट कर सकते हैं कि आपको बैटरी कितना डाउन करनी है, मतलब रिकनेक्ट आपकी कब होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट टाइम बताया था पीसीयू मोड, पीसीयू मोड जो डे में ये वर्क करेगा। पीसीयू मोड में या स्मार्ट मोड में जो भी आपको इसमें सेट करेंगे आप, जैसे कि इलेवन वोल्ट है, पीसीयू मोड में क्या करेगा, पहले सोलर, उसके बाद बैटरी, उसके बाद ग्रिड। ग्रिड जो रिकनेक्ट होगी जब आपकी बैटरी, मतलब पहले सोलर से चल रहा है, सोलर से करंट आना बंद, उसके बाद बैटरी यूज़ करने लगेगा, ये मेंस को कनेक्ट नहीं करेगा। जब बैटरी आपकी ग्यारह वोल्ट पे हो जाएंगी, जितने भी आप इसमें वोल्ट सेट करेंगे, जब तक बैटरी आपकी उस वोल्ट तक डिस आ, मतलब डाउन नहीं होगी तब तक ये मेंस को कनेक्ट नहीं करेगा। तो मैंने ये जो कनेक्ट करके रखा है स्मार्ट मोड पे मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव करके रखा हुआ है, ठीक है। तो वो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कर लेना सेट।
मैं जैसे था मैं वैसे ही कर देता हूँ इसको, ठीक है। मैंने ये बैक कर लिया। सेट करने के लिए सीधा बैक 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 आपको ये वाला बटन प्रेस करते रहना है। ये तीन बार बीप देगा, उसके बाद ये सेट हो जाएगा जहाँ पे आप इसको सेट करेंगे। पीसीयू मोड पे भी सेम है यही। देखो पीसीयू मोड की अगर आपको चार्जिंग अलग करनी है, जैसे कि डे में पीसीयू पे वर्क करता है, तो उसके लिए मैंने सेम ही करके रखा हुआ है। पीसीयू मोड आप समझ रहे होंगे, स्मार्ट बोर्ड भी आप समझ रहे होंगे। जितना भी आपको डाउन करनी है कि मतलब कि लाइट आ भी जाए तो पहले मेरी बैटरी यूज़ हो, उसके बाद मेंस कनेक्ट हो, उसके अकॉर्डिंग आप इसे सेट कर सकते हैं। आप ग्यारह पर जैसे ही सेट कर देंगे तो ग्यारह पर क्या होगा, जब आपकी बैटरी ग्यारह वोल्ट पर आएगी, मतलब लोड चलता रहेगा आपका, मेन भी आ रही है लेकिन मेन को कनेक्ट करेगा ही नहीं, क्योंकि जब तक आपकी बैटरी में जान है, मतलब जब तक ये चार्ज है ग्यारह वोल्ट तक, तब तक ये मेन को कनेक्ट नहीं करेगा। जैसे ये ग्यारह वोल्ट पे डाउन आएंगी तुरंत मेन को कनेक्ट कर लेगा, तो आपका जो सारा लोड है फिर ये भी चार्ज होने लगेगा और सारा लोड आपका सीधा मीटर से चलना लगेगा जो भी आपकी मेंस आएगी, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ रहा होगा। ये मैं प्रैक्टिकली भी आपको करके दिखा सकता हूँ। अगर आपको ज़्यादा डिटेल में ही जानना है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, और कोई भी क्वेश्चन होता है सेटिंग के रिलेटेड वो आप क्वेश्चन भी कर सकते हैं, कमेंट्स भी कर सकते हैं। और जिसको भी समझ में ना आए मैं उनको प्रैक्टिकली भी करने के लिए तैयार हूँ, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको कमेंट्स करने होंगे। और अगर आप ऐसे ही समझ सकते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है, वो आप समझ लेना, ठीक है। बस इसमें यही हम यही सेटिंग है इसमें, क्योंकि ये जो मैन रिकनेक्ट का ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट इसमें ऑप्शन है। जिसने ये समझ लिया समझ लो उसे ये पीसीयू कंट्रोल करना आ गया, कैसे करना है, ठीक है। बाकी अगर आपको सेटिंग जैसे आना था पीसीयू वैसे आना है तो सेटिंग में जाके केवल ये वाला बटन, ये तीर हमेशा उस पर होना चाहिए, बैक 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 करते हुए जाना है, ये पूरा रीस्टार्ट हो जाएगा। अब मैं एक बार आपको सेट करके दिखा देता हूँ, कुछ भी हमें सेट करना। देखो देखो मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ एक बार सेट करके। प्योरिटी ये गया और हम इसको सेट करना है ना, हमें इसे ही ओके करना पड़ेगा। यहाँ पे ये रहा, मैं यहाँ पे ला दिया ना, ये ओके करना है। अब ये अब देखो ये पीसी मोड पे आ गया ना, स्टार जो है, जो तीर है या तो वो होगा या स्टार है, ये आपको मिलेगा। ये बैक वाला बटन ही आपको क्लिक करना है। देखो मेरा ये पीसीयू मोड पर सेट हो चुका है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो ये सेटिंग में गया मैं, ये रहा सोलर प्योरिटी, ये रहा, देखो हो गया नहीं हो गया पीसीयू मोड पे सेट। कोई भी मोड आपको अगर अलग सेलेक्ट करना है तो स्मार्ट मोड पे जैसे मैं दोबारा लगाना है मुझे, ये ओके यहाँ पे करना है, नीचे लाकर इसको ओके कर दिया। उसके बाद मैं इसको सेट कर देता हूँ यहाँ पे दोबारा से, ये रहा, ये सेट हो गया। अब देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो स्मार्ट मोड पर आ गया, और जैसी आपकी सेटिंग है वैसी ही आपकी रहेगी, तो ये कोई बीप नहीं करेगा, ठीक है। कुछ देर में इसमें पीसीयू मोड वगैरह ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी सोलर के करंट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये दो तीन मिनट लगते हैं, मेज़र करता है कि करंट कितना आ रहा है, बैटरी कितना है, मेन्स आ रही है नहीं आ रही है, तो उस चीज़ को देखते हुए ये उसके अकॉर्डिंग कनेक्ट कर लेता है, ठीक है। तो यही है आज की वीडियो। कुछ ना समझ में आया तो कमेंट कर सकते हैं। बाकी देखो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ज़रूर मिलते रहेंगे। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी होती है कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करें ताकि हमारी वीडियोस आगे भी लोगों को जानकारी हो पाए कि कैसे वर्क करता है नेक्सस का पीसीयू। तो जिसमें भी ये सेटिंग्स हैं, चाहे वो फाइव के वी ए हो, थ्री के वी ए हो, जो भी हो, अगर उसमें ऐसी सेटिंग है तो सब में ज़्यादातर सेम ही सेटिंग है, तो वो आप ऐसे सेट कर सकते हैं। देखो इसने यूपीएस मोड ऑन कर लिया सोलर के करंट को मेज़र करते हुए। तो आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं, थोड़ा सा लंबा हो गया वीडियो, तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।